देराग जी आपको देखो एक वर कंसेप्ट बता लिया पहले जैसे बात कर नहीं आपके लिए कंसेट बता देते हैं कंसेट ज़्याद अच्छा रहता है अच्छा रहेगा थोड़ा सा आज सभी जितने भी हमारे पूरे देश में साथ ही है खासतोर से जो अपने आपको हम तो समण कहते हैं मगर वह बहुजन या मूल लिवासी या SC, ST, OBC कहते हैं या दलेतिया, सूद्रिया, पिछड़ा जो भी बोलते हैं क्योंकि हम तो बुद्ध के अनुई आई हैं तो बुद्ध के प्राची नों पहला जो सब्ध है समण उसी को अस्तमाल करते हैं तो आप सब लोगों ने एक कमाल की बात आज देखी होगी कि साहाब कासी राम जी जिनका आठ तारिकी रात को परिनिब्बत हुए थे यानि जो ब्रत से निब्बत हुए थे बहार हुए थे जीवन के ब्रत से उनको नो तारिक को मनाय जाता है बताया जाता है तो यहां आज आपने वाट्सेप देखा होगा सारे के सारे कारिक्रम देखे और आपने देखा होगा कि देश के हज्जारों और लाको संग्ठन जो अलग अलग रहते हैं वह सारे के सारे ही साहाप कासी राम को अपनी विनम्र अधरांजली अपनी सद्धांजली अपनी विनम्ता अपना आभार जितने भी सब्द है सारे के सारे वो प्रिकट कर रहे हैं और सब अपना फोटो भी साथ लगा रहे हैं नाम भी साथ लगा रहे हैं और फॉन नमबर भी साथ है लोगों ने बड़े-बड़े कारिक्रम भी आयुद किये हैं और सभी लोग सोचते हैं कि सहाब कासी राम की बड़ी खूब चाकू मारे और हर नौ तारिक को चाकू और तेजी से मारेंगे और ज्यादा मारेंगे तरसल कोई जय जय कार नहीं कर रहा कोई उनका कहीं कोई सद्धाजली नहीं कर रहा कोई अधरांज नहीं कर रहा सारे के सारे लोग पूरी तरह से जितना भी गद्दारी कर सकते है साब कासी राम के नाम पे उतनी गद्दारी आज हुई और अगले साल फिर होगी कैसे होती है क्यों होती है क्यों महापुरुस कहके क्या जाता है वो कर क्या रहा है महापुरुस कहता है बहुजन बनाना है महापुरुस कहता है एक साथ रहना है महापुरुस ने पूरी जिंद कि सबको इखटा करने में लगा दिए और वही लोग जो महापुरुस का नाम ले लेके और लड़ने और मनने के लिए त्यार हो जाते हैं वो अपने अलग-अलग संग्ठन और अलग-अलग घर बनाकर उस महापुरुस का जलूस निकालते हैं क्योंकि महापुरुस तो है नहीं अब तो खाली फोटो है सुदीर जी आप अन्म्यूट करिए आप म्यूट है शायद किसमें म्यूट करिया जो आइडिलोजी बावा साब ने दी तरहना है आपने कहा है सब्सक्राइब पहले मैं कुछ बात कर लूँ उसके वाह सब्सक्राइ तो यह जो आइडिलोजी दी जाती है जब महापुरुस को याडिलोजी देखे जाता है जैसे बुद्ध ने इक आइडिलोजी दी के संग रहना है और संग एक रहना है जब संग एक रहना है तो संग के टुकड़े करने वाले बुद्ध की आइडिलोजी के कैसे अनुयाई होगे कैसे मानने वाले होगे कैसे उसके उपासक होगे जो इस बात को नहीं कहते हैं तो हम खतम होते हैं मारे जाते हैं जब बावा साब अमबेट कर ये कहके गए कि संग्धित रहो संग्धित रहो संग्धित रहो तो कैसे अलग-अलग लाखो लोग उनका फोटू लगा के जया-जय कार करते हैं और क्यों हम मरने के लिए लग लग होते हैं क्या महापुरुस का मरने के बाद मा फोटो लगा कि हम ये बात कहते हैं कि हमने महापुरुस की बात नहीं मानी जो लोगों पर हम आरोप लगाते हैं कि हमको मूर्टी बनाकर ये कह दिया कि महापुरुस को मारना है तो उसके जैजाकारे करो उ हम क्या कर रहे हैं अभी 15 साल नहीं हुए हैं उस महापुरुस को गए हुए और 1500 आप ने फोटो लगा के अलगलग संग्धर बना दी उसके नाम पे आपको बावा साब के नाम पे बना दिया रहे लेटेश था नया था तो कम से कम इक तो हो जाते आज कम से कम एक जिगे तो आ किसे सपोर्टर हैं जो एक बार नहीं कहते हैं अपने नेता को कर क्या रहा है तो महापुरुस के नाम पर कर क्या रहा है तो राज्यति पार्टी के नाम पर अलग लगा लेता कम से का महापुरुस के टुकड़े तो मत कर जो महापुरुस के टुकड़े होते हैं महापुरु एक रसीत काटली और उसके बाद हम अपना अलग अलग ले जाके दुकान खोल के उसको justify करने लिए पूरी ताकत लगा देते हैं और ऐसे justify करते हैं कि हम से ज़्यादा justification उसकी है नहीं करोगे क्या नहीं करोगे परिणाम तो देख लो एक इतने पड़े लिखे हो इतनी डिग्रियां ले ली है तो नख समझ में आना चाहिए के महापुरुस के जैकारा करके और वाट से पर फोल चुक्ता यह बैरन लगा कि वो होगा इतनी सी भी अगर समझ किसी समाज को नहीं आती है तो पड़ोशी से सीख लेना चाहिए जो उसका विरोधी समाज है वो विरोधी समाज जब अपने महापुरुस का जैकारा करता है तो सारा समाज एक समझ लेते कि जब संग एक था तो बुद्ध ने संग को टूटने नहीं दिया बावा साब ने कभी यह नहीं कहा कि तुम्हें जात का संग्ठन बनाना है तुमको अलगलग बनाना है कब बावा साब का नाम लेते हो कितना रट्टा मारते हो और फिर बावा साब की आने वाले हैं जिनका नाम रटते हो जिनका नाम लेते हो उन्हों ने कभी अलग अलग संथनी बनाएं उनका नाम रटने का फायदा क्या उनके सबकी बिशाधरा रहा है फंवीर से लेके और आव année तक साथसीर आम कि इन्की तो विचार Фशा पी तु कि नहीं नहीं है उनके सोचने और समझने के लिए बात हैं भक्तों को बड़ी चुक्ती है और चुबनी चाहिए तोकि भक्तों के लिए कभी किसी महापुर्शन ने इको है सब्सक्राइब होता है उसकी बुद्धी काम नहीं करती इसलिए जो जानकार लोग है उन्हें अपनी बुद्धी खोलनी चाहिए उनको समझना चाहिए कि महापुरुष कहता क्या है महापुरुष का रट्टा मत लगाना चाहिए तो वीदा पीपल में साधरन लोगों ने बात समझी बहाई ऐसे तो हमारे जाएंगे ऐसे तो हमारा बेडा गरक हो जाएगा क्योंकि जैकारा लगाने से अगर सम्विधान की धाराय हमें हमारा आपका क्योंकि सम्विधान ये कहता है मेरा जैकारा मत लगाओ अगर तुम्हें मुझे बचाना है या मुझे से कुछ लेना है तो एकट्टे होके आओ तो हमारे लोगों को समझा दिया अरे वहां उनकी खिद्मत में हाजिर हूँ मैं वहां उनका लाप करूँगा क्योंकि मैं वीधा पीपल से चलता हूं हम भारत के लोग से चलता हूं आप 51% वीधा पीपल एकटे कर दो जो हुकम मेरे आगा जो कौँगे मैं आपकी सेवा करूँगा मगर आप तो 85% यो 90% हो तो 50% एक एकटे नहीं हो पारे हो तो इसमें सम्विधान का क्या क्या करेगा लोग इखटे होगे तो कैसे अधिकार बचेगा अरे बचता है अधिकार दो अपरेल को कोई MPMA आपकी फ्योर में नहीं आया कोई बहुत बड़े बड़े जो एलिट क्लास के लोग थे वो नहीं आये साधरन लोग पर आए सम्विधान ने कहा कितरे आए उने का बहुमत है पूरे दिन के लिए अगर 50% से ज़्यादा इखटे हो जाते तो पूरे दिन में चमतकार होता अगर पर्मानेंट 50% से ज़्यादा लोग इखटे हो जाएंगे समू में खटे हो जाएंगे तो सारी चीज़ें आपकी जो गई हैं वो सारी आ जाएंगी वगर हमारे जो लोग है वो temporary इलाज बहुत धूंते हैं उनको temporary क्योंकि बड़ी सोच नहीं है बड़ा काम नहीं है और बड़ा काम अगर है भी और जानते भी है या कोई बताए भी तो पहले ही कहेंगे कि हमारे दुआरा होना चाहिए हमीं करेंगे इसके आका हमीं संग का नेता संग का संग ही होता है जैसा बुराने समय में होता है पैसे लेते यो बागजाते पर्चियों का धंदा बना दिया. लोगों ने सदसरा के नाम पे सुन कर दिये कोई बिल्डिंग के नाम पे ले रहा है, कोई किसी चीज के नाम पे ले ले रहा है. लोग manual परीसान ओपरा काम तो सिर्फ इखटा होना है जब इखटे होंगे तो देश की प्रॉपर्टी में हमारा हिस्सा होगा जो चाहेंगे वो किरा लेंगे ओर्धनेस तो मि इखटे हो जाएंगे तो हम क्यों कसto करें ओन्वर की तो इक्साइज करें दुनिया वरकी जो supports हो जाए आज आपकी वंद हो जाएंगी ऑपके उक्तार्णा बन हाएंगे सरकारी कर्मचारी का चाहे हैं निहुद syन के ऊपर हैं पुरन क्यों आटÁ तो लोग कहते हैं कैसे हो जाएंगे अरे बहुता होना है तो आपकी सब चोटी-चोटी समस्या निकल जाएगी सारी भाहर हो जाएगी होनी बंद हो जाएगी तो लोग कहते हैं अब हम आर्थिक काम करेंगे आर्थिक अब हम लोगों को क्योंकि हमने बिजनिस नहीं किया अरे कोई बात नहीं तो कहते हैं कि आर्थिक आधार पे हम लोगों की उलती करेंगे यह रास्ता नहीं हमने देखा तो बावा साब जब आप इखटे हो जाओगे क्योंकि जो बजट होता है तीसलाघ करोड़ का उसमें जो पचसीट परशंट है वह तो आपका है वाप ले रहे लिएक तो तिसलाग क्रोड ले लो एक्याउन पर्शंट तो इखटा होना है वहाप इखटे नहीं होगे तो आपको पैसा भी नहीं मिलेगा वैकर आपको दैरा पड़ेगा आप महगाई में मारे जाओगे तो कितना आसान तरीका है कहां लगते हैं गौर्मेंट से दा से जार मिल जाए पचास मिल जाए नहीं मिलें नहीं मिले तो हमें खटा करने कितना से हुटा करोगे यह उसमें हिसा है और जब सारा कुछ आप चा चारकर करके यह आ जाрушत और तो यकुछ भी कर लो सो पंद्य कोड़ों हैं सो पंद्य कोड़ों के लिए किती युनिवस्टिया चाहिए हज्जारों की संख्या में चाहिए मनकर लाग के बरावर चाहिए कहां से खोलोगी आपके पास तो पैसा नहीं कर सकते इस काम को और गौर्मेंट इंडिया में सम्धान यह कहता है एकटे हो के तो आओ मेरे आगा मैं खत्रे में नहीं हूँ खत्रे में तो आप ले लो अभी नो बज़े और नो बज़के 36 मिड़के आप एकटे हो जाओ नो बज़के 37 मिड़के अट पास हो जाएगा आपके फिर फिर में कि आज के बाद में यह चीज़ आपके मिलनेंगी कौन मनें करता है अगर यह संविधान की व्वस्ता खत्म हो गई और यहां राजशाही हो गई या नार आप इखटे भी हो जाओगे तो नहीं होगा जैसे पुराने समय में होता था बढ़ जाकी कोई नी सुनता क्योंकि राजा के यहां संविधान लागू नहीं होता है इसलिए यह सारी चीज़ें जितनी भी हैं यह महापुरसों ने बताई हुई है जब महापुरस का दिना आता हो तो हम मारे जाते हैं इसलिए हम कहते हैं कि आप इखटे हो जाओ तो हो सकता है संग्धनों के आका इखटे ना हो क्योंकि कुछ जो उनके ऐसी लोग है जिनको बहुत ज़्यादा गुलाम और मांसी गुलाम बना रखाए भक्त बना रखाए वह अपोज करेंगे आपका क् खत्रा महसूस नहीं होता उनको दिखाई नहीं देता कि अब हम मरने वाले हैं खतम होने वाले तीस साल के अंदर हमारा सारा पैसा चला जाएगा सारी नौकी चले जाएगी और एजुकेशन होने के बावजूद भी नौकी नहीं मिलेगी क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर में तो काश्ट देखके मिलेगी इंटर्विव में तो आपका नंबर आए गए नहीं कौन देगा क्योंकि आपकी इंडिस्ट्री तो है नहीं तो ये बात उनको समझ में नहीं आती जो भक्ते हैं उनको बहुत छोटा दिखाई देता कि तीस साल करोगे जब काम नहीं करोगे तो क्रिमनल बनोगी और फीर डिप्रेस्म करना हो तो उसकी बात मानखे क्खटे होना चाहिए को कि एकटे होंगे तो भुछेंगे दुनिया में जानवर जहां कमजोर होते हैं वह ऐस aanड़ जंड़ investigators तो नेचर जुंद में बसती है, आदमी जुंद में बसता है, जानवर जू आदमी जुंद में बसते है, जानवर जू तूपनी जैसा जो आदमी है जो इसको आफने को दबंग को डियुक n Pl. रहने जोगे चाहए को बिचने। दिखाते रहेना जिन्दे रहोंगे तब शूंकि थो इन असंदे रहेना किशै Серए जिन्दे रहने का खत्रा है एक्जिस्टेंस की सवारी आ रही है जो लोग अच्छे पढ़ लेके जानकार वो जानते हैं कि उस दुनिया के अंदर जो लोग अलग ठलक रहे हैं जिनके समाज बिखर गए हैं वो लोग उनकी जड़े और नसले खतम हो गई हैं और किसी कर बचे यह वो लोग है जिनको समझ में आता है रहे जब इखटता ही करना है यह यह दो इधर आ जांग लगानेगा पुस्तों करो यह बच्चों को बचाने का कोई रास्ता निकालो उस तो सोचो यह दिमाग दिया है बावा साब ने तो इसका इस्तामाल तो करो यह कब तक भक्ती करोगे कब तक पूजा करते रोगे कब तक मुहम्मती जलाते रोगे जला लेना अगर बच्चे बच्चे जाए तो सब काम कर लेना खुद बचो तो जगड़ लेना लड़ लेन अभी तो बचने का नंबर है इसलिए वीदा पीपल बार बार कहता है कि जो जो लोग जुड़े हैं वहां बचे हैं जब जब जुड़े हैं तब तब बचे हैं और जो जो नहीं जुड़े हैं वह मारे गए हैं इसलिए जिंदा रहना है जुड़ेंगे तो जीतेंगे जुड सादू, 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 सुदेर जी, बहुत अच्छा। सादू, सादू, सादू अच्छा िूस, सादू, सादू, समय झाल, बहुत अच्छा उन्धर व्याओ झाल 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 झाल